Hello everyone, welcome to the channel guys. आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं Pokemon Heart Gold Version. और गाइस अगर आप लोगों ने पिछला वाला एपिसोड देखा होगा तो आप लोगों को याद होगा कि पिछली बार हमने यहाँ के जिम ट्रेनर को हरा दिया था। तो अब गोल्डन रॉड सिटी में अपना लगभग काम पूरा हो चुका है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मुझे यहाँ से उठानी है। लेकिन उससे पहले हमको यहाँ से थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा अजीलिया टाउन में, क्योंकि वहाँ भी कुछ बचा हुआ है। ओके, तो गाइज़ हम लोग यहाँ पे अजीलिया टाउन में पहुँच गए हैं और अभी हमको यहाँ पे थोड़ा सा काम है। सबसे पहला काम हमको ये करना है कि सबसे पहले हमको यहाँ पे जाना है, ये चारकोल क्लीन के पास जाना है, जिसके हमने फारफेस्ट को बचाया था, बचाया था या ढूंढ के लाया था, ऐसा कुछ किया था। We let our Farfetch'd fetch branches for charcoal. हाँ भाई, इसके पास जाना है। इसके पास से हमको शायद कुछ सामान मिलेगा यहाँ पे। तो ये मुझे पता नहीं कि हम लोग बाद में ले सकते थे कि नहीं, लेकिन मुझे अभी पता चला तो मैं चला आया है यहाँ पे सामान लेने। तो ले लेते हैं इससे सामान। ओके हेलो भाई, you chased off team Rocket and went to Ilex forest alone, that takes guts, I like that, come train with us. अरे अबे इसने कुछ दिया नहीं, मैंने जो वीडियो देखा था ट्यूटोरियल के लिए उसमें उसको कुछ दिया था इसने यार। अच्छा तो इस बंदे से बात करते हैं। I am sorry I forgot to thank you, this is, हाँ ये देखो ये दे रहा है, this is charcoal that I made, fire type moves will become more powerful when a Pokemon holds that. हाँ भाई ये देगा, ठीक है, ये दे दिया इसने अपने को चारकोल। ठीक है भाई, आ, चारकोल के लिए लेकिन मैं इतने दूर क्यों आया था <laughs> पता नहीं, पर ठीक है चलो भाई, यहाँ से एक आइटम उठाना था अपन ने उठा लिया। Monty put the charcoal in the items pocket, all right. और कुछ है क्या? The Slowpoke came back and you even found Farfetch'd, you are the coolest man. Okay thank you भाई, ठीक है, आ, इतना ही था। वैसे एक और काम भी है हमको अजीलिया में, पहले उससे पहले लेकिन मैं फारफेच लोगों से बात करता हूँ। ओके ये लोग कुछ बोलते नहीं है वैसे, पता नहीं मैं इनसे बात क्यों कर रहा हूँ <laughs> पर ठीक है चलो भाई, यहाँ पे अपना काम हो गया है। और अभी हमको सबसे मेन काम है वो यहाँ पे है। रुक जाओ मैं तुमको बताता हूँ। अगर आ, मतलब जिन लोगों ने ये गेम पहले खेला है उन लोगों को पता होगा कि मैं यहाँ पे क्या करने आया हूँ। तो यहाँ पे मुझे पता चला है कि हमको Heracross मिलता है और मैं उसको दुनिया भर में ढूंढ रहा था भाई। मैं इसलिए ढूंढ रहा था उसको क्योंकि आ, अपने को जो वो गोल्डन रॉड सिटी के जिम ट्रेनर को हराना होता है उसके पोकेमॉन के लिए काफ़ी सही रहता है फाइटिंग टाइप, मतलब फाइटिंग टाइप से जल्दी हार जाती है वो, ऐसा मैंने सुना था। तो इसलिए मैं Heracross ढूंढ रहा था, लेकिन यार मुझे कहीं मिल नहीं रहा था। और उसको हराने के बाद में मुझे पता चला कि यहाँ पे मिलता है वो। तो मैंने सोचा कि भाई अब पोकेमॉन एक मिल रहा है अच्छा वाला तो ले ही लेते हैं। तो उसके लिए शायद हमको यहाँ पे कुछ हेडबट वगैरह यूज़ करना पड़ता है, देखता हूँ ट्राई करके। It's a moderately sized tree, would you like to use headbutt? हाँ भाई हेडबट यूज़ करना चाहता हूँ मैं। ओके रॉकी यूज़ हेडबट।
मिल जाए लकीली मेरे को यहाँ पे पोकेमॉन। ओके शायद मिल गया। Heracross है। अबे यार नहीं, ये तो स्पेरो है। <laughs> अबे यार ये तो पोपट हो गया मेरा। फिर से मैंने जिस वीडियो में देखा था वहाँ तो उसको Heracross मिला था, पर ठीक है स्पेरो मिल रहा है, ये भी मैं रख लेता हूँ। लेकिन इसको पकड़ना थोड़ा मुश्किल होगा भाई, क्योंकि अपने पास इतने कम लेवल का कोई पोकेमॉन है क्या? वूपर है, बस वूपर ले लेते हैं। थ्री, थ्री लेवल का पोकेमॉन पकड़ने के लिए मतलब इतना कम लेवल का पोकेमॉन अपने पास अभी तो नहीं है। अ, वूपर है दस लेवल का, इसी से देखते हैं कुछ हो पाता है क्या। ऑल राइट, वाटर गन मार देता हूँ, ये मर जाएगा मुझे लग रहा है। अब बच जाए तो बढ़िया हो। अरे नहीं यार मर गया, ठीक है लेकिन कोई बात नहीं, हम वैसे भी, अ, स्पेरो पकड़ने नहीं आए हैं। अबे यार फिर तो दिक्कत हो जाएगी, मतलब अगर Heracross मिल गया वो भी शायद कम लेवल का ही रहेगा ना। रुको मैं थोड़ा जुगाड़ करना पड़ेगा मुझको, मैं थोड़ा जुगाड़ करके आता हूँ यहाँ पे। अ, ये पोकेमॉन सेंटर में पहले घुसते हैं हम लोग। ऑल राइट चलो यहाँ पे अपने पीसी में कितने पोकेमॉन है भाई पहले वो दिखा दे, अ, पहले देख लेते हैं वो। All right, someone's PC, okay, Pokemon move Pokemon. All right चलो देखते हैं। जुबैट है लेवल फोर का है, जियोडूड लेवल सिक्स का है, ड्राउजी टेन लेवल का है, डिटो टेन, लेवल टेन का है, निंडोरैन है ट्वेल्थ लेवल का, एब्रा टेन वाला है। तो एब्रा के पास क्या क्या पावर्स है यार, मैं पहले वो थोड़ा देखना चाहता हूँ। अ, इसके मूव्स में सिर्फ टेलीपोर्ट ही है भाई, नहीं सिर्फ टेलीपोर्ट से तो काम नहीं चलेगा। इसके पास क्या है, leer peck, focus energy, double kick, नहीं ये भी सीधा मार ही देगा उसको पोकेमॉन को। अच्छा एक सेकंड, अबे डिट्टो पे क्यों नहीं जा रहा है पॉइंटर? अच्छा इसके पास क्या है पहले ये देख लेते हैं। लीच लाइफ है, अम, ये भी मार देगा शायद मुझे लग रहा है, पर ये लेवल फोर का है तो चांसेस है थोड़े अच्छे। जियो डूड लेवल सिक्स का है। जियो डूड के पास क्या मूव्स है? Tackle, defence curl, mud spot. ये उठा सकता हूँ मैं, या तो फिर ड्राउजी उठा सकता हूँ क्योंकि उसको कंफ्यूज करेगा, लेकिन फिर ये उसको मार भी सकता है यार। हम्म, हाँ ये उसको मार भी सकता है, लेकिन हिप्नोसिस से उसको सुला भी सकता है। हाँ ये एक काम का हो सकता है। डिटो के पास क्या है? ट्रांसफॉर्म, नहीं यार, ट्रांसफॉर्म से, अ, मतलब, अ, ये उसी पोकेमॉन में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो मैं यहाँ पे ड्राउजी को उठाना चाहूँगा, लेकिन उसके लिए हमको कोई पोकेमॉन शायद रखना पड़ेगा क्योंकि अपना जो पॉकेट है वो पूरा फुल है। तो पहले हमको कोई डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो डिपॉजिट के तौर पे मैं कर देता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए वूपर को। ठीक है, इसको डिपॉजिट कर देते हैं बॉक्स वन में। ऑल राइट, और अभी मैं उठा लेता हूँ अपना ये वाला पोकेमॉन जो मैं उठाना चाह रहा था, हिप्नोसिस वाला, क्या नाम है उसका, ड्राउजी। यार आजकल नाम बहुत भूल रहा हूँ मैं। ठीक है, इसको विड्रॉ कर लिया है और अभी हम लोग चल सकते हैं तो पहले एक काम कर लेते हैं, ऑलराइट, इसका हेल्थ वेल्थ थोड़ा ठीक कर लेते हैं। ओके तो गाइज हेल्थ वेल्थ ठीक कर लिया है, पोकेमॉन बदल लिया है। तो पहले मैं पोकेमॉन को अपने आ, पहले वाले ऑप्शन में रख लेता हूँ, ड्राउजी को। ऑलराइट, स्विच कर देते हैं और ये रख दिया। ऑलराइट, अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे जल्दी से और यहाँ पे Heracross को पकड़ने की कोशिश करेंगे। ऑलराइट, यहाँ पे ठोकर मार के देखता हूँ इस बार। इट्स हाँ ठीक है भाई, मॉडरेटली साइज ट्री और रॉकी यूज हेडबट। मार भाई हेडबट, निकल जाए Heracross एक ही बार में। अरे नहीं निकला यार। ठीक है, इस साइड मारता हूँ, इस साइड देखते हैं थोड़ा, इस साइड मार के देखे तो हेडबट और ये निकल जा, नहीं निकला। अरे निकला निकला, कुछ निकला, क्या निकला? Heracross निकल जाए। अबे स्पेरो निकला, स्पेरो नहीं चाहिए था मुझे। ठीक है, आ, रन करते हैं जल्दी। ऑल राइट, अपने को Heracross चाहिए भाई। ओके, यहाँ पे ही मारना पड़ेगा मुझे लग रहा है, क्योंकि जो वीडियो मैंने देखा था वहाँ पे यहीं पे मार रहा था वो जो भी खेल रहा था गेम। ओके, यहाँ पे एक आया है, क्या आया है? Heracross क्यों नहीं आ गया भाई साहब? Heracross लेवल फाइव Heracross, बढ़िया। ओके चलो भाई इसको पकड़ते हैं अभी। हाँ मैं पहले यूज़ करना चाहूँगा, थोड़ा सा पाउंड यूज़ करूँ क्या? नहीं भाई दिक्कत हो जाएगी, हिप्नोसिस यूज़ कर देता हूँ। ओके, इसने इंड्योर विंड्योर कर दिया है कुछ तो, पर हिप्नोसिस से नहीं बच पाएगा। ऑल राइट, देखते हैं, सो गया है क्या? हाँ चलो भाई सो गया है पोकेमॉन। और अब हम लोग निकालते हैं अपना पोके बॉल जल्दी से। ओके, अबे पोके बॉल है ही नहीं अपने पास ज़्यादा। ठीक है भाई, हील बॉल यूज़ करके देखता हूँ पहले। ऑल राइट, मिल जा भाई, मिल जा मिल जा। एक दो, अरे छूट गया। अभी इसको मैं अगर हिट करूँ तो ये यार मर वर जाएगा मुझे लग रहा है, क्योंकि मतलब पाँच लेवल का है सिर्फ, तो मर मार तो नहीं सकते। ग्रेट बॉल यूज़ करके देखते हैं। यार ये मतलब एक ही बॉल है, अब इसमें पकड़ लिया तो पकड़ लिया, नहीं तो वापस कोशिश करनी पड़ेगी। अबे यार नहीं पकड़ पाए। ठीक है गाइज, इस वाले को हमको छोड़ना पड़ेगा और जल्दी से और थोड़े पोके बॉल लेके आने पड़ेंगे। यार मैं पोके बॉल रखता क्यों नहीं हूँ पता नहीं। ओके कोई बात नहीं, होता रहता है ज़िंदगी में कभी-कभी ऐसा। तो जल्दी से पहले दौड़ लगाते हैं और जाते हैं यहाँ पे अपने पोकेमॉन वाली दुकान में। ये रहा, चलो भाई भर भर के पोके बॉल्स चाहिए अभी मेरे को। अच्छा हाँ यार, मेरे को एक चीज़ याद आ रही है कि पिछले किसी एपिसोड में मेरे को मेरी मम्मी का कॉल आया था और उन्होंने, मतलब मेरी मम्मी का, मतलब ये पोकेमॉन वाली मम्मी का, तो उन्होंने बोला था कि उन्होंने हमारे लिए कोई गिफ्ट ख़रीदा है तो यहाँ पे हमको मिल सकता था। तो ये अभी है क्या वो गिफ्ट, पूछ लेते हैं। Good day Monty, isn't it? I have a package for you. हाँ भाई है। मुझे लग रहा था कि भाई मैं भूल गया, बहुत दिन से मैंने चेक नहीं किया तो शायद चला गया होगा, लेकिन है यहाँ पे package. I have a package for you from your mom, here you go.
चौपल बेरीज, ओके मम्मी ने चौपल बेरीज भिजवाई है। All right, we look forward to your next visit. Okay thank you uncle ji. और अभी जो काम हम यहाँ पे करने आए थे वो करते हैं। जल्दी से पोके बॉल खरीद लेते हैं भाई। ओके इसके पास तो अरे ऐसे नॉर्मल वाले पोके बॉल नहीं है क्या भाई? ये नॉर्मल वाले पोके बॉल चाहिए थे थोड़े मुझे। नॉर्मल वाले पोके बॉल हाँ है भाई है। पोके बॉल ले लेते हैं थोड़े से। ओके मेरे पास पैसे कितने लेकिन दो हज़ार ही है भाई, मतलब इतना गरीब कैसे हो गया मैं। पर ठीक है जितना भी है अभी काम चलाना पड़ेगा इतने से ही। ऑल राइट पोके बॉल ले लिया है हमने और अभी हम लोग चलते हैं वापस। चलो भाई ऑल राइट, चलो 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 जल्दी चलो। Heracross लिए बिना नहीं जा रहा हूँ मैं यहाँ से। ऑल राइट, लेकिन अभी दूसरी बार मिलेगा क्या ये मुझे थोड़ा डाउट हो रहा है, पर ठीक है कोशिश करते हैं शायद मिल जाए। ओके हेडबट मारा। ओके भाई मिल जा भाई, मिल जा मिल जा Heracross प्लीज़। अरे स्पियरो, ठीक है एक बार स्पियरो आएगा मुझे, ये तो थोड़ा अंदाज़ा था ही। ओके तो चलो भाई वापस से ट्राई करते हैं। ऑल राइट वापस से एक और बार यहाँ पे मारो हेडबट। यस चलो मार दिया हेडबट। ओके आजा भाई आजा, Heracross आजा यार आजा। अबे यार ये तो, ये तो बहुत ही मतलब दिक्कत वाला काम लग रहा है अभी यार। मतलब मुझे लग रहा था कि एक ही बार में मारने से आ जाएगा, लेकिन ये दूसरा पोकेमॉन भी आता है यहाँ पे, ये पता नहीं था। ठीक है फिर से एक बार कोशिश करते हैं। ऑल राइट एक और हेडबट। ओके अब आजा भाई, नहीं आ रहा है। ओके गाइस तो मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ और Heracross मिलने पे मिलता हूँ आप लोगों को। ओके तो गाइस यहाँ पे मिल गया मेरे को Heracross और अभी इसको जल्दी से पकड़ने वाला हूँ मैं। ऑल राइट तो सबसे पहले हिप्नोसिस मार देते हैं भाई, सुला देते हैं बिल्कुल पोकेमॉन को। और ये वाला चार लेवल का है तो इस पे और हमको थोड़ा सा सावधानी से थोड़ा हमला करना पड़ेगा, क्योंकि भाई इसको ज़रा सा भी हर्ट हो गया तो मतलब बहुत दिक्कत हो जाएगी। एक तो ये जल्दी मिलते नहीं है यहाँ पे। ऑल राइट तो अभी पहला पोकेमॉन मैं फेंक सॉरी पोके बॉल फेंकने वाला हूँ अपना। ये ले आ जा भाई Heracross, मज़े करेंगे मस्त, जल्दी जल्दी। अरे यार नहीं, ठीक है एक और बार, एक और बार ट्राई करते हैं। ऑल राइट जल्दी से एक और पोके बॉल फेंकूंगा। आठ बॉल लाया हूँ मैं, अगर आठ बॉल में ये पकड़ा नहीं गया भाई तो मतलब बहुत दिक्कत होगी फिर। आ जा, अबे ये तो बहुत दिक्कत दे रहा है भाई।
और इसको मार भी नहीं सकता भाई, एक पाउंड मारूंगा शायद ये गिर जाएगा, लेकिन अभी ठीक है रुको मैं ट्राई करके देख लेता हूँ थोड़ा पाउंड एक मार के। मर ना जाए भाई, मर ना जाए। ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। और इसने मेरे पे अटैक कर दिया, अरे बाप रे भाई। ठीक है लेकिन एक और बार पाउंड करते हैं, इस बार ना मरना भाई। हाँ ओके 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 ठीक है, इतना भी कमज़ोर नहीं है भाई ये। ठीक है अच्छी बात है, अच्छी बात है। इसको अभी वापस हिप्नोसिस कर देता हूँ मैं। अरे अटैक मिस हो गया भाई, कहीं ये मुझे ना मार दे यार, अब मेरे को डर लग रहा है। पर ठीक है एक और बार हिप्नोसिस, अभी एक और बार मिस कर दिया यार, ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, मैं ना मर जाऊँ, मैं ना मर जाऊँ। एक और बार हिप्नोसिस, ओके चलो अब सुला दिया है वापस, अब पकड़ में आ जाना चाहिए, मज़ा आ जाएगा। ऑल राइट जल्दी से अपना बॉल निकालते हैं, पोके बॉल। ओके कहाँ है, बैग में रहता है ना। ऑल राइट ये चलो आ जा भाई, आ जा आ जा Heracross, जल्दी जल्दी। एक दो तीन। ऑल राइट अबे यार क्लोज, क्लोज था, बहुत क्लोज था, पर ठीक है चलो फिर भी सोया ही हुआ है। अभी मैं रिस्क नहीं लूँगा, इसको बिल्कुल भी मार नहीं सकते अभी, कोई भी अटैक वटैक नहीं कर सकते हैं अभी, सिर्फ इसको हिप्नोसिस और ऐसे बॉल फेंक के पकड़ना पड़ेगा। ओके तो एक और ट्राई, आ जा भाई यार, भाई इतना इतना तकलीफ क्यों दे रहा है, फिर जाग गया ये। ठीक है रुको, रिस्क नहीं लेने वाला था लेकिन अब मैं लूँगा एक पाउंड और। ओ इसने ये इंडोर कर लिया क्या? नहीं नहीं ठीक है चलो अभी तक मरा। ओके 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 बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन भाई, अभी तो पकड़ में आ जा भाई यार। ओके आजा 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 आजा, एक दो तीन। अबे यार अब मेरे को वापस इसको सुलाना पड़ेगा। ठीक है कोई बात नहीं, सुलाते हैं इसको, आ, जल्दी से इसको सुलाते हैं भाई, हिप्नोसिस। ओके अब तो पक्का पकड़ में आ जाना चाहिए यार, मेरे पास बॉल्स कम बची है। ओके अब पकड़ने मैं, मैं नहीं आया तो बहुत दिक्कत होगी मुझे। ऑल राइट पहले बैग में चलो, पोके बॉल। ओके चार ही बची है, ठीक है आ जा भाई। ओके आ जा आ जा आ जा आ जा बेटा आ जा, एक दो तीन। अबे यार क्या पोकेमॉन है भाई, इतना परेशान तो किसी ने नहीं किया आज तक। ठीक है लेकिन ठीक है, वर्थ इट पोकेमॉन है, मैंने सुना है काफ़ी बढ़िया पोकेमॉन है, तो इसलिए इसको पूरी कोशिश करके पकड़ेंगे। ऑल राइट एक और बार, एक दो अबे और क्या कर सकता हूँ मैं इसको पकड़ने के लिए भाई? इसको सुला दिया है पूरा एकदम, इसका हेल्थ कम कर दिया है। अब तो कुछ नहीं कर सकता गाइस, मैं बस पोकेबॉल फेंक के बस किस्मत, अपने किस्मत पे भरोसा कर सकता हूँ और कुछ नहीं कर सकता। तो ठीक है, फिर से एक और बार हम अपनी किस्मत पे भरोसा करके, ऑल राइट, पकड़ में आ गया भाई, बिल्कुल एकदम आखिरी में। मतलब मेरे पास सिर्फ एक ही बॉल बची थी भाई, मैं तो डर गया था, पर ठीक है, आखिरकार हमने Heracross को पकड़ लिया है। ऑल राइट भाई, पोकेमॉन पकड़ने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। This powerful Pokemon thrust its prized horn under its enemies' bellies, then lifts and throws them. All right, चलो भाई, Heracross टीम में स्वागत है। ठीक है, Heracross मिल गया है गाइस हमको। तो अब हमारा अजीलिया टाउन में जो काम है वो ख़त्म हो गया है और अब हमको वापस जाना है गोल्डन रॉड सिटी में। तो मैं आपको अभी गोल्डन रॉड सिटी में मिलता हूँ। ऑल राइट, तो गाइस हम लोग पहुँच गए हैं अभी गोल्डन रॉड सिटी में और अभी हमको यहाँ पे थोड़ा सा काम है, तो यहाँ से हमको कुछ चीज़ें उठानी है अभी। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे यहाँ पे एक शॉप के अंदर, जो यहीं कहीं होनी चाहिए, मैं थोड़ा ढूंढ लेता हूँ। ऑल राइट, यहाँ पे आ, हाँ ये रही मेरे ख्याल से, बोर्ड पढ़ लेते हैं। Bike shop golden rod branch, the world is a cycling path. Okay, तो अब आप दुकान का नाम सुन के तो समझ गए होंगे हम लोग क्या लेने आए हैं यहाँ पे। हाँ, यहाँ पे हम लोग एक साइकिल लेने आए हैं और ये अंकल हमको वो देंगे बिल्कुल मुफ्त में। Sai, I opened a branch here but I can't sell my bicycles. Why is that? Could you ride a bicycle and advertise for me? हाँ भाई, क्यों नहीं। Really great, give me your name and phone number and I will loan you a bicycle. All right भाई, Monty obtained the bicycle. All right, तो हमको बाइसिकल यहाँ पे मिल गई है। ओके, तो इस गेम की गाइस मेरे को एक सबसे बढ़िया बात ये लगती है कि यहाँ पे आप लोग ये जो अपनी बाइसिकल है इसको अगर एक बार हम लोग बैग में जाके यहाँ पे, ऑल राइट, कहाँ पे रहती है लेकिन बाइसिकल, ये वाले की वाले सेक्शन में रहती है क्या? हाँ, तो एक बार अगर हम इसको इक्विप कर ले यहाँ पे ऐसे करके, यहाँ पे अगर रजिस्टर कर ले, उसके बाद ये बिल्कुल हमारे मेन मेन्यू में आ जाता है, तो हम इसको कभी भी ऐसे इक्विप कर सकते हैं। अच्छा एक सेकेंड रुको रुको, क्या हो गया यहाँ पे? Oak's word echoed, Monty there is a time and place for everything but no. अच्छा अच्छा, बाहर जाके, बाहर जाके साइकिल इक्विप करनी पड़ेगी। ठीक है, पहले से थोड़ा बात करते हैं। The main shop is at Cerulean back in Kanto. Say hello to the shop manager if you happen to go there. All right, our bicycles are first rate, you can ride them in Kanto too. Okay, thank you. ठीक है भाई, इतना ही बोलना था अंकल को। ठीक है, तो ठीक है, तो देखो गाइस मैं जो बोल रहा था वो आपको थोड़ा करके दिखाता हूँ। देखो बाकी गेम्स में क्या होता है, तुमको साइकिल, अ, मतलब साइकिल चलाने के लिए बार बार उधर बैग में जाके उसको सिलेक्ट करना पड़ता है। यहाँ पे एक बार आपने रजिस्टर कर लिया, डायरेक्ट वाई दबाओ और साइकिल इक्विप हो जाती है। बहुत सही। अरे अंदर नहीं जाना था, अंदर नहीं जाना था, गलती हो गई।
ठीक है, यहाँ पे वापस वाई दबाता हूँ, साइकिल आ जाती है, बढ़िया। वापस वाई दबाओ और साइकिल चली गई, बढ़िया। ये काफ़ी सही लगता है मेरे को। ठीक है, यहाँ पे ये साइकिल मिल गई हमको, और हमको एक और चीज़ लेनी है यहाँ पे। भाई यहाँ पे बहुत सारे आइटम्स मिलते हैं। तो यहाँ पे जो है एक सबवे होना चाहिए, सबवे या जो भी मतलब ऐसे साइकिलिंग के लिए एक जगह होनी चाहिए। अब वहाँ हम थोड़ा जाएंगे। ऑल राइट, यहाँ पे है क्या? नहीं नहीं, यहाँ पे नहीं है। वैसे ये सब आइटम्स कलेक्ट करने के बाद भी बहुत कुछ है यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए, लेकिन शायद वो मैं ऑन कैमरा एक्सप्लोर नहीं करूँगा क्योंकि फिर बहुत टाइम हो जाएगा उसमें, और हमको आगे भी बढ़ना है, ये गेम को कंप्लीट भी करना है भाई। काफ़ी टाइम से मैं ये सीरीज़ चला रहा हूँ। ऑल राइट, यहाँ पे भी हमको शायद कुछ मिलता है। A small shop providing lots of beauty. हाँ, यहाँ पे भी कुछ मिलेगा, लेकिन उससे पहले हमको वो नीचे जाके वहाँ जाना पड़ेगा। मतलब हाँ, ये रहा, यहाँ पे नीचे जाना पड़ेगा। Get off your bike in the tunnel. हाँ, ये टनल है, सॉरी, यहाँ पे बाइक चलाने की जगह नहीं है। ओके, टनल, हाँ आ गई। देखो ये मैरिल आ गया है, मतलब कौन आया है? लायरा। ठीक है, Lyra, hi Monty, you are just in time. ठीक है Lyra ji, when you follow this tunnel you will see a dress up shop. That's where your Pokemon can put on accessories to dress up and take pictures. By the way, here is the fashion case. Uh, did you say you want it? I knew it. This is a present from me. <laughs> ठीक है भाई, तो यहाँ पे हमको ये फैशन केस मिल गया है। Okay, keep accessories in the fashion case. Okay okay, I should get going, see you. ठीक है, तो इससे हमको एक फैशन केस लेना था तो हमने ले लिया। लेकिन ये नीचे जो है यहाँ पे वो फैशन, मतलब इस इधर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम अपने पोकेमॉन की बाल कटवा सकते हैं शायद, और उसको कपड़े वपड़े पहना सकते हैं, जो कि मैं अभी नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मुझे मतलब नहीं करवाना। तो यहाँ से मैं निकलता हूँ। सबसे पहले अभी यहाँ से हमारा काम हो गया, अभी हम वो फ्लावर वाली शॉप में जाएंगे, वहाँ पे थोड़ा सा हमको और थोड़ा काम है। जल्दी अंदर चलते हैं और बात करते हैं दीदी जी से। Hello, apparently there is an odd tree on route 36. They say it dances when you water it. Oh, that's a plain plain badge from Goldenrod Gym. Did you defeat Whitney? Well, then there's nothing to worry about, is there? I will let you use this squirt bottle for a while then. Oh, never mind. Keep it. Monty obtains squirt bottle. Okay, ये एक uh, काफ़ी ज़रूरी आइटम है। Monty put the squirt bottle in the key item pocket. ठीक है ठीक है, और कुछ बोलना दीदी? The odd tree is on route 36, please be careful. Okay, तो भाई ये और ट्री अभी हमको रूट 36 पे मिलेगा, उसके लिए हमको ये स्क्वर्ट बॉटल काफ़ी ज़रूरी है। तो ठीक है, हमने सारे आइटम्स शायद लगभग उठा लिए हैं यहाँ से, और थोड़ी बहुत चीज़ें शायद यहाँ पे बची हुई है, वो मैं ऑफ कैमरा एक्सप्लोर कर लूँगा और फिर शायद आपको मैं बताऊँ कि क्या क्या मिला और क्या नहीं मिला। तो मुझे लगता है गाइस हमको ये एपिसोड यहीं पे एंड करना चाहिए। अगले एपिसोड में हम लोग ये सिटी छोड़कर अगली सिटी में जाएंगे। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।